हालो इभरिवान, मुझा आजनिका, पडिये गुरी चानेल को या पणको सागत करूँजी आमे इंडियान नेशनाल मुम्मेन पड़ु थिले एमांग तार लास्ट पार्ट रहाशी की पहंची चे आजी पड़िवा पाटिसन आण इंडिपेंडेंडेंड और थात बिभाजन और स्वाधिन आता आमे जेत्ते बड़ इंडिपेंडेंडेंड हैले पुरा आमर जो इंडियान सबकांटिनेर थिला सेत्ते बड़ जोट आमें इंडिया मैप पोली कोहु थिले इंडिपेंडेंडेंड पुर्बोरु पाटिसन हे गला अर्थाद पाकिस्तान एबंग इंडिया दोईटी अलगा-अलगा कंट्री रे दिभाइड हले। ताहले केमिती स्वाधी नहला, कौन-कौन सबु प्रिंसिपुल रही थेला, एबंग ता पुर्बोरु किछी पोयंट कु आमको डिसकोसन करिवा कु पडिवा। क्याबिनेट मिशन प्लान गोट करा जाई थेला, ता पुर्बोरु, इंडिपेंडेंट पुर्बोरु डायरेक्ट आक्षन काम्पेन ही थेला, इंटेरिम गौन्मेंट गोटा फर्मेशन करा जाई थेला, फर्मेशन अफ कंस्टिचुएंट असेम्बली, कंस्टिचुएंट आसेम्ली रग अठन ही थिला आटलिंक रा अनाउंस्मेंट पढ़िवा कोस्चेन दे सबड़े वितरू आसे आटलिंक अनाउंस्मेंट काण माउंड बेटेन प्लान काण ता परे जाईकी इंडियान इंडिपेनेंस आक्ट पढ़िवा जो तरे इंडिया इंडिपेनेंट हेला एबंग ता परे देखिवा किछी इंटेरिम स्टेट्स विशायरे आरामभ करीबा आठोडा पोएंट आमें कभर करीबा पाटिशन आन इंडिपेनेंस वितरे प्रथमे देखिवा क्याबिनेट मिशन प्लान क्याबिनेट मिशन प्लान हे थेला 1946 प्रथम कोश्चेन डाइरेट कोश्चेन आसे क्याबिनेट मिशन केबे हे थेला केबे गठन करा जाए थेला इवर मने रखिवे एबंग ता रकूट डेड़ सो हेता मने रखिवे आहरी बेटर 15 मार्च 1946 रे मेड डिकलारेशन एडा तियारी हे थेला तो ब्रिटीज प्राइम मिनिस्टर सेत्य बलकु थेले लॉरेंस आटली क्याबिनेट मिशन प्लान जेत्य बड़ गठन करा जाए थेला सेई समयरे किये ब्रिटीज प्राइम मिनिस्टर थिले ना लॉरेंस अटली थिले कहीं की एई काबिनेट मिशन गठन करा जाई थिला तार उद्धिस्य कॉन थिला ना ब्रिटीज काबिनेट मिशन उड़ विजीट इंडिया और मेक रेकोमेंडेशन रिगारिंग कॉन्स्टिचुचनल रिफोर्म्स टू बी इंट्रेडूस् प्रिटीज रू किछी लोको आसी थिले जो मने की गोटे काबिनेट मिशन गठन करी थिले से माने इंडिया कुई भीजीट रेकोमेंडेशन देए थिले जे केमिती अमर कंस्टिचुचनल रिफोर्म्स बू बन्निबा उचित अमर केमिती कंस्टिचुचन गोटे गठन है पारीब जहां फड़रे भारतियो लोकों को पाईंस इटा सुहेईला भड़ी है थीब एठी आमर्जेम ती थिला कुरुशी प्रधान देश थिला ता परे रिलिजियोस बेस्ट कंट्री थिला तो लोकों मा नंको देखी की की भड़ी भाबरे कंस्टिचुशन तियारी हेब ताकु रेकमेंड करीवा पाईंस इमाने आसी थिले एबँ लोड पाथिक लोरेंस तांको सहिता थिले स्टाफ़र्ड क्रीप्स एबँ एभी आलेक्स जान्डर भीजिटेड इंडिया आमें जो कुछ गोटे मिसान ही थिला गोटे दड़स इमाने कठान करीके आस थिले गो दिफ्रेंड पॉलिटिकाल पाटीज थिले ते बड़े आमरो थिला कण कॉंग्रेस पाटी थिला भा मुस्लिम लीग थिला तो ए भड़ी सब्बु डिफ्रेंड पॉलिटिकाल पाटीज मानना को सियासी की देखा करे थिले भेटा करे थिले एबँ सेमाने तांकर मिसान वि देश्यरे आसी थिले, किन्तु सेथिरे से सक्षेस है इपारी न थिले, तार किछे सल्यूशन थाको मेरे न थिला, किछे डिफिकल्टीज तांको फेस करीबाको पड़ी थिला The mission invites the establishment of a constituent assembly to frame a constitution, the constitution बनेईबापाई गोटिए constitutional assembly गठन करीबार थिला, as well as an interim government Okay, केबड़ गोटिए संबिधान बने इदरले हबनी, ता पाई गोटिए constitute assembly प्रथमे गठन करीबाको पड़ीबा, एबां ता सही तो गोटिए interim government मध्य तियारी करीबाको पड़ीबा Interim government करन जेते बड़े independent पुर्बोरू, माने आमरा प्रकृत government जिये, ता पुर्बोरू कीछी सासक करन करनती, माने गोटिए M.E.T. बनना ही थाए जो माने की तार दायत्तो निरभाह करनती तांको interim government को आजे, आगो कुमुत आभी सरे आउटिके explain करी भी, जे मीतिकी आशी की सिमाने political parties मानों को देखा करी थिले, तो Muslim League accepted the plan on 6 June very very important, ताहले एई प्लान को Muslim League accept करी थिला की नाई, नासी accept करी थिला, केबे करी थिला, 6 June 1946 टे करी थिला, and striving for a separate Muslim state सब्बू बढ़े Muslim League रो गठन परटारू, सिए सब्बू बढ़े गोटिये अलगा country रो मांग करू जी, अर्थात सिए इंडिया सहीत गोटिये country रो ना रही की केबड Muslim community को नेई, सिए आउगोटिये country रो सब्ढ़े करी थिले, तो सेही जो आसी थिला, आमार काबिनेट सब्बू बढ़े मिशन ताकु सेमाने असेप्ट करी थिले, के बे 6 जुन 96 रे, ओके, एबंग सेमाने तांका पाइं गोटिये सेपारेट स्टेट, गोटिये इंडिपेंडेन स्टेट रो सिए, तांकार उद्देश्यों को जणे थिले, आमें गोटिये इंडिपेंडेन स् किन्तु किछी कांसरा ताको असेप्ट करी थिला, ओके, तापरे देखिबा, सेकेंड पॉइंट, डाइडेट आक्षन कामपेन, डाइडेट आक्षन कामपेन केबे ही थिला, जोदी केबड इयर पडे 1946 ते ही थिला, किन्तु जोदी पटिकुलार डेट आपणकु दरकार, ताहले सेटा मध्य लेखी नेबे, जे सहड़ अगस्ट 1976 त्रे डाइडेक्ट आक्षन कामपेन ही थिला, ताहले एग जिन्सटी काण, डाइडेक्ट आक्षन कामपेन दो उद्दीश्य काण थिला, ना All India Muslim League, जोटा की, मुस्लिम लिग कोजे, decided to take a direct action कामपेन, ताहले इड अगस्ट 1976 त्रे डाइडेक्ट आक्षन कामपेन कु मुस्लिम लिग, decide करी थिला, करी बापाई, सोहड़ अगस्ट 1976 त्रे, कौन पाई, ना इउजिंग जेनेराल स्ट्राइक्ट, साधारन भाबरे जेमती लोको बिद्रोह करनती, रास्ता कु उठियासंती स्ट्राइक करनत ही थाए, मार्केट भी बंध करा जई थाए, सबु दोकान बजार बंध हुए, तो एकोनोमिकाले सेत्त बड़े सट्डाउन करी थिले, कौन पाई, to demand a separate Muslim homeland, after British exit from India, जेत्ते बिड़े ब्रिटिसर्स माने इंडिया चाड़ी की पड़व चनती, जिबा पुर्बोरु, तांक कपाई गोटिये separate Muslim homeland, अर्थाद Muslim कपाई गोटिये अलगा country सेमाने चाहु थिले, तो सेही थिबाई सेमाने जोगोटिये दड़व अध्ध भावरे strike करी थिले, shut down करी थिले, ता कोहीं direct action campaign कोहा जाये, ओके, ता पर देखिबा, तिन नमबर, interim government, मुँ कही थिले आगो को interim government विसरे आउटी की explain करी भी, ये मध्य 1946 ते ही थिला, तार actual date होची 2 September 1946, आन interim government was firm, ताले interim government टा कौन, येड़ा होची गोटि प्रकार government, that is mean to last, only limited period, ये गोटिये निर्धिस्ट समय पाई एड़ा ही थाये, गोटिये थाये, गोटिये थाये, गोटिये थाये, गोटिये थाये, government is elected, जे परज़न तो गोटिये पर्मानेट government ना बनी ची, जे परज़न तो election ना ही ची, सेई परज़न तो काम चड़े बापाई ची गोब्मेंट कु बना ही थाये, ता कुहें कुहाजाई interim government, ओके, तो आमरे जेत्ते बोड को स्वाधे नला, ता परे आमें चोथी पढ़ि अमरे देश केमीती चालू थुला, लौ मेकिंग कापासिटी कहा पाखरे थिला, ना सेत्ते बेड़ से समय पाएं गोटिये interim government formation करा जाई थिला, कॉंग्रेस मेंबर सेत्ते बड़ुको अमरे जे थिले, सी होचन दे जवाहाल नाल नेहरू, अमरे जे प्राइमिनिस्टर थि जोएन इट, बड़ मुस्लिम लिग दिन नाट जोएन, तो ये भी कोश्चेन पड़ी पारे, जो interim government, आमें देखी ले, या पूर्बरु, ये मध्या ही पारे, जो direct, हाँ, एटा, आमें काबिनेट मिशन रे, मुस्लिम लिग कण, मुस्लिम लिग असेप्ट करी थिला, की न मुस्लिम लिग ताकु जोएन करी न थिला, मने रखिवे, ओके, ता पर देखिवा, formation of constituent assembly, ये मध्या 1946 रे ही थिला, एबंग, जोदि डेट देखिवा, 9 December 1946 रे ही थिला, कोठी constitution hall, which is now known as central hall, जोटा की बर्तमान, आमा पाल्या मेंट्र सेंट्राल hall बली आमें कोचे, सेई ज जागारे, New Delhi रे प्रत्थम में, constituent assembly प्रत्थम थरपाइं, फर्मेशन ही थिला, मने रखिवे, constituent assembly मेट, फास्ट टाइम, इन हुच प्लेश, ना, New Delhi, अन हुच डेट, 9 December 1946, कोजागारे, हुच प्लेश, दिली रे, Central hall of parliament, ओके, डक्टर राजेंद्र प्रशाय सेत्यवार को इलेक्ट ही थिले, first was elected its president, एबं, Muslim league याको जयन करी न थिला, मने प्रत्थम रुच जेत्ते सब आमारो independent पूर्वर ये गड़ा को, Muslim league अपोज करू थिला, एबं, सिए, constituent assembly पाइं, जो meeting बसी थिला, से थिरे, सिए, participate करी न थिले, present रही न थिले, ओके, next देखिवा, at least announcement, ए एब आसी गले, आमे 1947 को आसी गले 1947 ने ही थिला, कोडिये, February 1947, at least announcement करें, at least हो जन ती जने ब्यक्ती, सिए किछी गोटे announce करी थिले, किछी गोटे declare करी थिले, तहले से at least जन क किये, सिए हो जन ती British रा प्राइम मिनिस्टर, एबं, सिए, announce करी थिले, जे British would withdraw from India by 30 June 1948, सिए कही पुर्बरु आक्चोलिस माने पड़े इथिले इथि पाईन थामे 1947 रही इंडिपेंडेंट पाई जाई जाई थिले सी 48 जिबार थिला एबग, the Mount Britain would replace वेभेल, तापरे आटलीं को परे वेभेल आशी ले, वेभेल को परे पुणी Mount Britain आशी थिले, आमी जित्ते बड़कु अमुँ भाईसरोय पड़े ही ची से इत्रे बदे कभर ही थिले, आपण देखी ने बे सब्बु जाका भाईसरोय कीए केत्ते बड़े थिल एबग, Governor General एबग, भाईसरोय सिक्क्वेन्सियाली मोटी क्लास करी जी, ओके, आपण चाहिले ताको देखी परिवे, तापरे Mount Britain प्लान, एबग, Mount Britain आशी जन्ती, Lord Mount Britain, 1947 March Day, सिये वेभेल को रिप्लेस कले, ओके, आमे देखी ले, आटली थिले, आटलीं को परे वेभेल चाहिले, एबग, सिये कण आणाउन्स करी जन्ती, मने रखी वे, आटली कण आणाउन्स कले, आटली आणाउन्स कले, कि 33 जून, और चाहिले, भीतरे, ब्रिटिशर्च माने इंडिया चाहिले की पड़े वे, एबग, Mount Britain प्लान रे, Mount Britain को हो चाहिले, ना 3 जून, और चाहि इस रे, he announces plan, ताहले तांगा प्लान्टी कौन थिले, ना principle of partition of British India was accepted by British government, जो partition चाहूं थिले, कौन, इंडिया और पाकिस्तन तांकर, अलगा-अलगा दीटा country हो बली, partition को चाहूं थिले, ताकूस ये, आसेप्ट करी देए थिले, Mount Britain, ओके, एबग, सक्सेसर गौन्मेंड, उडविगी भें, Dominion Status, ताहा परे, जो सक्सेसर गौन्मेंड हब, और थात, ब्रिटिशर गौला परे, तांकर, उतराधीकरी सुत्ररे, जो सरकार तियारी हब, ताकूस ये, प्रदान करीवे, Dominion Status, Dominion Status, र अर्थोची, Self, गौन्मेंड, नीजी, नीजर, सरकार से, माने, ति आमरो पाटिशन रो पूर्व अबस्ता, एबे तामें पाटिशन को भी पहंची गलेण, ये ता पाटिशन पाई, ये राजी ही जाई जाई जान्दी, माउंट बेटेन प्लान ने से जाने इंचन्ती, जे प्रेंसिपल अब पाटिशन अग ब्रिटिश इंडिया 1947, फाइनली एबे भारत स्वाधिन हबागो जाई जी, माउंट बेटेन प्लान अफ 3 जुन 1927, अक्चली एटा अहां, वाज इंट्रिदूस्ट इन ब्रिटिश पाल्लियामेंट एड पास्ट, इंडिया इंडिपेनेर एटा 27 न हुआ, ये 47, ओके याको करेक्ट करने बे, 1947 1947, होजी 3 जुन 1947 दे, माउंट बेटेन जो प्लान देले, जेस ये पाटिशन पाई राजी ओ छन्ती, ताको इंट्रिदूस्ट करा गला, ब्रिटिश पाल्लियामेंट रे, एबंग ताको पास्ट करी दिया गला, जोटाको की कुहा जाए, आमर इंडियान इंडिपेनेंट 1947, दो आक लेट डाउन, डिटेल मेजर्स फर दा पाटिशन अफ इंडिया, से थिरे, सम्पुन भाबरे गोटी ये बीबरणी, लिपी बध हे की रहिला, जो इंडियार पाटिशन बिशारे से थिरे सब्बू जिन्समेंशन हेला, और स्पीड़ी ट्रास्फर अब पॉलिट पावार थिला गौन्मेंट मेक करिवार ताक्को बहुत सिग्र ताक्को शीफ्ट करी दिया गला इंडिया एबंग पाकिस्तान दुइटी कांट्री डिभाइड हे गले एबंग तांको तांकर पौलिटिकाल राइट मध्यों मिलेला ठीक ची ता परे लास्ट पॉइंट गोट पौलिटिये सुंखल ता भावरे जो कण वोटिये काज्य आरंभ हेवा पूर्बोरु जो गौन्मेंट थिला ताक्को आमीं इंटेरिम गौन्मेंट कोई थिले एट असेम ती इंटेरिम स्टेट्स और थाद इंडिपेंडेनेंट परे जोव जोव स्टेट बनिला ता पौ माने स्वाधिन था परे परे संगे संगे को स्टेट सबु बनि थिला ना बाई 15 अगस्ट 1947 आक्चुली जबे स्वाधिन हला आमें जबे स्वाधिन था पाईलू अल स्टेट्स एक्सेप्ट काश्मीर सबु स्टेट बाद देगी काश्मीर आड जुनागर आड आड हाड साइन्ड दा इन्स्ट्रुमेंट ओफ आक्सेशन विद इंडिया तो सबु स्टेट माने कन कले ना साइन करी थिले जैसे माने इंडिपेंडनेंट स्टेट बनि ले बली किन्तु काश्मीर जुनागर यबंग हाइदराबाद साइन करी न थिले एक्सेप्ट लेख कठन हैं थिला काश्मीर थिला किसे थिले शेन थिले ताहले से केबे ä State Shift कला ताकु October 1947 न कला युके तापर न अबाब Dusuna गड व ऑजे मुसलीम आ चलिवाद दिलेखम। मुस्लिम थिले but most of people are Hindus किंदु तांकर से state रो अधिक आंग्स लोको हिंदू थिले तो ए भड़ी गोटि प्रोब्लेम पाई ये जहे तो मुस्लिम कमुनिटी रो बिलंग करू थिले जुनागणर नबाब तेनू सिये हुए गोटि इंडिपेंडनेंट स्टेट बाशिये चाही थिबे पाकिस्तान साइट कू जिवाकू कॉण गोटि डिसेशन नबाखू जहा फडरे सिये संगय संगय सेथिरे कॉण हिए थिला ना सिये ताकू आसेप्ट करी न थिले ओके ताले के बे आसेप्ट कले इट डिसाइडेट टू जोएन इंडिया इन फेबुरुरुरुरी नाइन्टिन 48 रे सिये गोटे वर्षा पाखा बाखी परे सिये जोएन हिए थिले ओके ये थिला इंटेरिम स्टेट्स तो आमे पाटिशन आण इंडिपेंडनेंट रो आठोटा पोएन्ट बोध भला भाबरे डिसकोशन कले पाटिशन रो कज्जेस जानिले काबिनेट मिशन डाइरेक्ट आक्षन कामपेन इंटेरिम गौप्मेन्ट फर्मेशन आफ कॉन्स्टिटुएन्ट आसेम्बली ठो आरम्भा करी की लास्ट इंडियान इंडिपेंडेंड आक्षेला एबंग इंटेरिम स्टेर्स आमी डिसकोशन कले आसा करूची क्लास्ट इअपण कु निष्चोई भाबरे भल लागी थिवा एबंग जदी आपण यारा पीडियेप चाहों थान्ती आमा टेलीग्राम चैनल ले ज़ाइन ही जीबे तार लिंक मूँ डिसक्रिप्सन ने देदेवी कलास्ट इभल लागी ले लाइक करीबे सांगामाने कु शेर करीबे एबंग चैनल ले नुआ थिले चैनल कु सब्सकाइब मध्य कर देबे ठैंक्यू, जय हिन